Hello everyone, welcome to the channel. आज की में बात करने वाले हैं एक और नई जॉब अपडेट के बारे में, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना क्योंकि इस वीडियो में हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना। और हाँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना, एक लाइक जरूर से कर देना। एनीवेज, अपडेट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो अपडेट रहने वाली है वो HPCL में रहने वाली है और ये लो, लोकेशन होने वाला है, जो आपका जॉब हो रहने वाला है वो राजस्थान रिफाइनरी लिमिटेड में रहने वाला है। तो यहाँ पे फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस वालों के लिए वैकेंसी रहने वाली है। तो फ्रेशर्स के लिए अलग वैकेंसी रहने वाली है और एक्सपीरियंस के लिए अलग वैकेंसी रहने वाली है। अगर आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। और इन्होंने जो डोमेन मेंशन कर रखा है उसमें आपका एक्सपीरियंस है तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये पूरा डिटेल यहाँ पे दे रखा है। बाकी यहाँ पे पोस्ट एंड वैकेंसीज़ की बात करें तो आप देख सकते हो कि कौन से पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी रहने वाली है और कितनी आपकी सैलरी रहने वाली है, ये सारी चीज़ें, और एज आपकी कितनी होनी चाहिए। तो ये सारी सारी चीज़ें एक टेबल में बना के दे रखी है। एंड then total post की बात करें तो हंड्रेड पोस्ट है। एंड यहाँ पे अगर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो फाइव सितंबर से ये अप्लाई होना स्टार्ट हो गया था और फोर अक्टूबर तक ये अप्लाई होगा। तो यहाँ पे डेट आप देख सकते हो कि ये इसका लास्ट डेट क्या रहने वाली है, फोर अक्टूबर तक। एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आप जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए अप्लाई करना चाहते हो फायर एंड सेफ्टी के लिए, तो अगर आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा है तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। टोटल यहाँ पे थर्टी सेवन वैकेंसी रहने वाली है। थ्री ईयर का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए या फिर साइंस में ग्रेजुएशन होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, and S C S T हो तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जूनियर एग्जीक्यूटिव अगर मैकेनिकल की बात करें तो अगर आपके पास डिप्लोमा है थ्री ईयर का मैकेनिकल में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। And then S C S T के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके पास होना चाहिए। एंड then यहाँ पे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आप चाहो तो रीड कर सकते हो, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। एंड then यहाँ पे असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए भी है, तो अगर आपने सीए वगैरह करा है तो ही तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एंड की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप यहाँ पे देख सकते हो। असिस्टेंट इंजीनियर केमिकल की बात करें तो अगर आपने फोर ईयर का फुल टाइम रेगुलर भी बीटेक किया है अगर आपने मैकेनिकल से एंड पेट्रोकेमिकल से और मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स है आपके पास, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो एंड की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख सकते हो। एंड then बात करें यहाँ पोस्ट इंजीनियर मैकेनिकल की, तो अगर आपके पास फोर ईयर का बी बी टेक है मैकेनिकल में, मैकेनिकल एंड प्रोडक्शन में, प्रोडक्शन विथ प्रोडक्शन में and with minimum sixty percent marks, then आप अप्लाई कर सकते हो। एस सी एस टी के अगर हो तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। एंड then यहाँ से आपका वर्क एक्सपीरियंस स्टार्ट हो जाता है कि आपके पास अगर वर्क एक्सपीरियंस थ्री ईयर का है तो ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हो।
आप यहाँ पे देख सकते हो मिनिमम वर्क एक्सपीरियंस थ्री ईयर का होना चाहिए। यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस किस में होना चाहिए वो चीज़ें मेंशन कर रखी है, आप रीड कर लेना। अगर आपके पास इन डोमेन में एक्सपीरियंस है तो ही इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। एंड देन यहाँ इंजीनियर केमिकल के लिए है, इसमें भी फोर ईयर का आपका बी बी टेक होना चाहिए, एक्सपीरियंस भी चाहिए, तो इन डोमेन में आपके पास एक्सपीरियंस है जरूर से आप अप्लाई कर सकते हो। एंड देन यहाँ पे नेक्स्ट फायर एंड सेफ्टी में रहने वाला है, तो आप देख सकते हो, रीड कर सकते हो पूरा। एंड देन यहाँ पे नेक्स्ट आपका जो सैलरी है वो रखी गई है। तो अगर आप जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो सेवन एल पी ए के आपका यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। एंड असिस्टेंट इंजीनियर के लिए करना चाहते हो तो टेन एल पी ए की रहने वाली है। एंड देन इंजीनियर के लिए करना चाहते हो तो थर्टीन एल पी ए आपकी आपकी पर एन एम की यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका टेस्ट होने वाला है, चाहे आप एक्सपीरियंस वाले हो या फिर आप फ्रेशर हो, तो आपको यहाँ पे टेस्ट देना पड़ेगा। देन स्किल टेस्ट होगा एंड यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू रखी गई है। तो थ्री स्टेज यहाँ पे आपकी रहने वाली है। पहला इंटरव्यू सॉरी पहला यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद स्किल टेस्ट एंड देन यहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, देन यहाँ पे आपका सिलेक्शन होगा। <clears throat> यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसेस आपका ऑनलाइन रहने वाला है, जो कि वेबसाइट यहाँ पे आप देख सकते हो। वेबसाइट पे जाके आप कैरियर के सेक्शन में जाके कर, करंट ओपनिंग में जाके यहाँ पे आप जाके अप्लाई कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ जाके आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे अगर एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी थोड़ी सी ज़्यादा रखी गई है यहाँ पे। अगर आप U R, O B C, non creamy layer, E W S हो तो आपको एलेवन एटीन सॉरी यहाँ पे एलेवन एटीन पे करने होंगे फ़ी, one eleven hundred eighteen rupees यहाँ पे आपको पे करने होंगे, ऑलमोस्ट ट्वेल्व हंड्रेड यहाँ पे पे करने होंगे। एंड देन अगर आप ए सी एस टी हो, पी डब्ल्यू बी डी कैंडिडेट हो, तो आपको कोई भी पी फ़ी पे नहीं करने हैं। तो ये था आज का वीडियो। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना, एक लाइक जरूर से कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना इस वीडियो को। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।